हेलो, मैं अनवर खान genuin classes में आपका स्वागत करता हूं। आज जो आप भारत का मानचित्र पढ़ोगे, भारत का मानचित्र 10 नंबर का आपके SST की जो एग्जाम होगी 22 मई को, उसमें आएगा। और ये पूरा एग्जिट ऐसा का ऐसा मानचित्र है आपको मिलेगा और इस मानचित्र में TRICK के साथ पूरा कंप्लीट करवाऊंगा। इसी तरीके से मैं भारत के मानचित्र की शुरुआत करता हूं और आप, आप देखते जाइए कैसे कैसे आपको ये जो मानचित्र है वो कंप्लीट होता जाता है। जैसे कि मैं सूत्र से इसकी शुरुआत करता हूं। अब आप देखोगे कि 28 थे, फिर क्या हुआ, इसमें एक जुड़ा, फिर इस कितने हुए 29, और फिर इसमें से क्या हुआ कि आपके एक घटा, कितने रह गए 28 रह गए। अब आप देख रहे हो कि कितने राज्य थे, ये आपके क्या है कि ये आपके राज्य है। जैसे 28 राज्य थे, इसमें एक जुड़ा, कौन सा, तेलंगाना। अब तेलंगाना जुड़ा, कब जुड़ा, 2 जून 2014 को, और कितने हुए 29। लेकिन फिर इसमें से एक कम हुआ और वो कौन सा था, वो था आपका जम्मू एंड कश्मीर। वो कब हुआ, 5 अगस्त 2019 को, और वर्तमान में कितने हैं, 28 राज्य हैं। उसी प्रकार आपके क्या केंद्र शासित प्रदेश वो किस प्रकार से बने और कम हुए, जैसे 7 थे, इसमें कितने जुड़े 2, कितने हुए 9, फिर इसमें से घटा 1, और वर्तमान में कितने हैं 8। जैसे 7 थे, 2 जुड़े, कौन कौन से, जम्मू एंड कश्मीर प्लस दूसरा कौन सा, लद्दाख। ये कब जुड़े, यानी 31 अक्टूबर 2019 को, और कितने हो गए 9। इसमें से एक घटा, यानी पहले आपके कौन कौन से थे, दमन व दीव, व दूसरा था दादर व नागर हवेली। तो 2 थे ये, कितने, 1 व 2, पहले कितने थे 2, लेकिन अब वर्तमान में कितने हैं, दोनों को मिलाकर के क्या कर दिया 1, इसलिए वर्तमान में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं 8। अब आप देखोगे कि जैसे हम शरीर है, हमारे शरीर की तुलना हम भारत के मानचित्र से करते हुए इसको पढ़ेंगे और TRICK के साथ इसको कंप्लीट करते हुए चलेंगे। अब आप इसको 7 लाइन में पूरे भारत के मानचित्र को अच्छी तरीके से कंप्लीट करोगे। अब आप देखो पहले लाइन की मैं शुरुआत कर रहा हूं। अब जैसे शरीर, जैसे हमारा शरीर है, उसी प्रकार आप भारत को शरीर से तुलना करते हुए इसको कंप्लीट करेंगे।
अब पहला क्या है कि जैसे मैंने लिखा जम्मू एंड कश्मीर। अब जम्मू एंड कश्मीर लिखा तो उसको जैसे जो भी हम शुभ कार्यों कार्य की जो शुरुआत करते हैं वो श्री का नाम लेके शुरू करते हैं। यहाँ पे हम भारत के मानचित्र की शुरुआत कर रहे हैं तो हम यहाँ भी किससे शुरू करेंगे, श्री से इसकी शुरुआत करेंगे। मैंने लिखा यहाँ पे श्री ये लो, श्रीनगर, यानी जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर, यानी भारत का सर क्या हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। उसी प्रकार हमारे जो शरीर में उसके बाद सर के बाद क्या आता है, दो आंखें आती हैं। तो जैसे भारत की दो आंखें, पहला आ जाएगा पंजाब, दूसरा हरियाणा। अब एक शरीर में कितनी आंखें, दो, शरीर कितना, एक। उसी प्रकार एक आंख पंजाब, दूसरी आंख हरियाणा, लेकिन दोनों का शरीर एक है, यानी राजधानी एक है, और वो है चंडीगढ़। उसी प्रकार अब जैसे नीचे उतरे, गला आया, जैसे गला काटने के बाद ना सर काम का ना धड़ काम का, उसी प्रकार हमारे भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जो राज्य है कौन, राजस्थान। वो भी क्या है, इसको जैसे यहां से इसको हम अलग करते हैं तो ना ऊपर का काम का ना नीचे का काम का ना साइड का, यानी भारत के क्या हो जाएंगे, अलग अलग टुकड़े हो जाएंगे। इसीलिए क्या आता है पंजाब हरियाणा के बाद राजस्थान। क्या आता है, राजस्थान। और राजस्थान की राजधानी आप सबको पता है क्या है, जयपुर। क्या है, जयपुर। इसके बाद जैसे हम नीचे उतरे और क्या आता है, नीचे उतरे तो यानी हाथ आए और हाथ कभी फैल रहे कभी सिकुड़ रहे। उसी प्रकार हमारे भारत के जो मानचित्र है, मैंने बोला था ना कि भारत को किसके किसकी तुलना करते हुए पढ़ेंगे, शरीर की तुलना करते हुए पढ़ेंगे। तो भारत के जैसे क्या है, जो कभी देखो ये फैल रहा है कभी सिकुड़ रहा है, वह वह हिस्सा कौन सा है, वो हिस्सा है आपका गुजरात। क्या है, गुजरात। ये लिखा मैंने गुजरात। अब गुजरात आप सबको पता है किसका नगर है, गांधी का। किसका, गांधी का। ये लिखा मैंने गांधी नगर। फिर हम आगे बढ़े। अब जैसे एक पिता है, अगर जैसे पिता कौन, सौराष्ट्र। कौन सा था, सौराष्ट्र। अब सौराष्ट्र खत्म, जिसका वर्चस्व खत्म होता है, पिता खत्म होता है, तो उसके वो हिस्सा किसके पास चला जाता है, बेटों के पास चला जाता है। सौराष्ट्र के कितने पुत्र, दो। एक का नाम क्या, एक का नाम गुजरात, दूसरे का नाम क्या, महाराष्ट्र। क्या नाम है, महाराष्ट्र। अब गुजरात है, अब जैसे गुजरात मैंने यहां लिख दिया तो ये तो है नहीं कि जैसे गुजरात इस तरीके से है तो गुजरात का क्षेत्र यहां से ये लो। अब महाराष्ट्र वाले कहें कि नहीं हमें तो यहां हिस्सा नहीं लेना, यहां से चलो हमारा सामान भी भरो इस पे और जमीन को भी भरो, ये तो होगा नहीं। तो गुजरात के जस्ट नीचे क्या आ जाएगा, महाराष्ट्र। अब महाराष्ट्र को मैं इस तरीके से करता हूं कि जैसे मान लो आप छुट्टी, हमारे शरीर का काम खत्म होता है, अब क्या होता है कि जैसे हम छुट्टियों में कहाँ जाते हैं, मामा के जा, कहाँ जाते हैं, मामू के। तो मैंने लिखा ये लो मामू, यानी माँ यानी महाराष्ट्र, मु यानी मुंबई। उसी प्रकार अब बिना काम के हम मामा जी के तो जाएंगे नहीं, कुछ ना कुछ काम होगा, और वो काम क्या होगा, शादी। शादी किसकी, गोवा की। ये लो मैंने लिख दिया ये गोवा। अब शादी का जो पर्यायवाची है वो क्या है कि पण गया, यानी पण गया, यानी पण शादी को क्या बोल सकते हैं, पण गया। तो यानी पणजी, गोवा की राजधानी क्या है, पणजी। अब जैसे ये कह रहा है कि भाई गोवा की राजधानी पणजी है, तो अब जो हम क्लास में देख लो या कहीं भी देख लो, हम कहते हैं ना कि मामा जी के शादी में जाएंगे, तो फिर पूछते हैं भाई कब जाओगे, तो पूछा ये लो कि कब जाओगे, क यानी कर्नाटक, ब यानी बेंगलोर, तो गोवा के नीचे क्या जाएगा, कर्नाटक, और कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर। फिर आपको ये पता है कि जाने वाला कौन, जाने वाला कह रहा है कि मैं केर-, केरल, जाने वाला कौन, केरल। अब केरल कह रहा है कि पूछ रहे हैं कब जाएगा, तो केरल कह रहा है, क्या कह रहा है कि जल्दी ही जाऊंगा, और जल्दी का पर्यायवाची होता है तीव्र, यानी तीव्र अनंतपुरम, तीव्र अनंतपुरम। अब जाने वाला तो ये तो चलेगा ही, लेकिन रिश्तेदार भी जाते हैं, बिना रिश्तेदार के शादी अधूरी होती है। तो रिश्तेदार कौन, तमिलनाडु। कौन है, तमिलनाडु। अब तमिलनाडु है तो तमिलनाडु किसकी राजधानी है रे, तमिलनाडु क्या दे रहा शादी में, चेन, यानी तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई। तमिलनाडु की राजधानी क्या जाएगी आपकी, चेन्नई। ये लो, पहले लाइन में आपके कितने हुए, दस। पहली लाइन में दस, जम्मू कश्मीर श्रीनगर, पंजाब हरियाणा चंडीगढ़, राजस्थान जयपुर, गुजरात गांधीनगर, महाराष्ट्र मुंबई, गोवा पणजी, कर्नाटक बेंगलोर, केरल तिरुवनंतपुरम, और चेन्नई लास्ट में आपके आता है क्या है, चेन्नई, ये तमिलनाडु चेन्नई। उसी प्रकार आप दूसरी लाइन पढ़ोगे, और दूसरी लाइन में कितने, छह। कौन सी लाइन, दूसरी, और कितने, छह। तो पहला हिम, हिम यानी बर्फ, अब पिघलेगी तो नीचे उतरेगी, यानी उत्तरा, हिम यानी हिमाचल प्रदेश। दूसरा कौन, उत्तराखंड, यानी हिम पिघली तो नीचे उतरी तो उत्तराखंड। अब पानी हमेशा नीचे आता नहीं है, पानी कहां जाता है, या आप ये मत कह देना कि पानी हमेशा ऊपर जाता है, नहीं, पानी कहां आता है, नीचे। जब बर्फ पिघलेगी तो बर्फ नीचे आएगी, तो ये उत्तराखंड। अब किसके जरिए बहता है, नदियों के जरिए। किसके जरिए, नदियों के जरिए। नदियां कहां, यूपी में। कहां, यूपी। अब यूपी में है, पानी कहां आके रुकता है, मैदानों में। तो मैदान कहां, एमपी में। अब मैदान में पानी है तो लोग क्या करेंगे? नहाएंगे, और नहाने के बाद सर पे क्या लगाएंगे? तेल। तो तेलंगाना। क्या जाएगा? तेलंगाना। और नहीं नहाएंगे तो लोग क्या कहेंगे? अंधा है क्या? तो आंध्र प्रदेश। ये लो तो हिम। अब बर्फ है तो आइसक्रीम तो खाएंगे नहीं, क्या खाएंगे? मिर्ची, और वो भी कौन सी? शिमला। फिर पानी, अब जैसे बहरा हिम पिघल रही है पानी बहरा, तो पानी कैसे बहता है? अंधाधुंध। अब उसको अंधाधुंध ना बोलकर क्या बोल दोगे? देहरादून। अब यूपी वाले, अब जैसे मान लो ये क्या है? स्कूल। अदर जिले राज्य वाले क्या पढ़ते हैं इसको? स्कूल। लेकिन ये यूपी वाले क्या पढ़ते हैं इसको? स्कूल। तो यूपी वाले क्या जानते हैं? पढ़ना। क्या नहीं जानते? लिखना। तो लखनऊ। फिर आप गए एमपी, और एमपी वाले ना पढ़ना जानते हैं ना लिखना जानते, कैसे हैं? भोले। तो क्या जाएगा? भोपाल। ये लो। फिर तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की दोनों की एक है, और वो है क्या? हैदराबाद। हैदराबाद। और जैसे तेलंगाना 10 साल के लिए इनके समझौता हुआ है, तो 10 साल बाद तेलंगाना की तो क्या रह जाएगी? हैदराबाद। और आंध्र प्रदेश की क्या हो जाएगी? अमरावती। क्या हो जाएगी? अमरावती। कब? 10 साल बाद। फिर आपका तीसरी लाइन कि कैसी? तीसरी, और उसमें आप कितने पढ़ोगे? दो। तो पहला पूरे भारत में कितने गढ़? एक, और वो भी कौन सा? छत्तीसगढ़। वो भी कौन सा? छत्तीसगढ़। और छत्तीसगढ़ है तो हवा में आप, आपको पता है जिसके पास गढ़ है वो क्या करेगा? हवा में उड़ेगा। तो मैंने लिखा ये लो छत्तीसगढ़, और दूसरा आ जाएगा उड़ीसा, क्योंकि गढ़ है तो हवा में उड़ेगा। तो उड़ी छत्तीसगढ़। अब गढ़ वाले जैसे मान लो कि एक होता है लोकतंत्र और दूसरा क्या होता है? राजतंत्र। अब गढ़ वालों के पास क्या था? राजतंत्र, लेकिन अभी क्या है? लोकतंत्र। तो राजतंत्र में क्या गढ़ वाले जनता से क्या करते थे? सिर्फ राय लेते थे, और अपना अंतिम फैसला किसका होता था? राजाओं का होता था। तो छत्तीसगढ़ यानी रायपुर। उसी प्रकार उड़ीसा में आप यानी उड़ीसा, अब आपने यानी उड़ेगा हवा में भागता हुआ आपने देखा होगा, एक अब भारत का सबसे फास्ट गेंदबाज हवा में उड़ता है, और वो कौन सा है? भुवनेश्वर। कौन सा आ जाएगा? भुवनेश्वर। उसी प्रकार आप आगे बढ़ोगे, अब ये घूमने जा रहा है, गढ़ में जा रहे हैं, आगे बढ़े तो वो कह रहे हैं मेरी, अब कई दोस्त होते हैं वो कहते हैं मेरी तरफ से बिहार जा बंगाल जा, बिहार जा बंगाल जा। ये लिखा मैंने, क्या लिखा? बिहार।
जा और बंगाल जा। बिहार, अब देखो बिहार की और अलग स्टेट की आप भाषा देखोगे, बोलने में थोड़ा सा क्या आता है, अलग से अलग तक भाव आता है। और जैसे पटना को क्या बोलते हैं, पटना, तो बिहार की राजधानी पटना। उसी प्रकार झारखंड वाले, अब जैसे राजस्थान में जैसे कहीं कोई बोलता है ना कि अच्छी बात बोल रहा है, सच बोल रहा है, तो वो झारखंड वाले साची बात को क्या बोलते हैं, रांची। क्या बोलते हैं, रांची। तो झारखंड की क्या आ जाएगी, रांची। उसी प्रकार बंगाल, अब बंगाल को आपको पता है कि 1905 में टुकड़े हुए थे, यानी दो भागों में बटा था, यानी पिछला यानी कल, तो कल कटा यानी अलग अलग, यानी बंगाल की राजधानी कलकत्ता। अब आप एक अकेला राज्य देखोगे, अगली लाइन में कैसा, एक अकेला। और वो जैसे मान लो आप खाना खाने जा रहे हो, खाना खाया, अब सब बैठे हैं होटल में बैठे हुए खाना खा रहे हो, और आपको लग रहा है कि जैसे मान लो सभी बैठे हुए प्लेटें लगी हुई हैं, अब जो जैसे रोटी आई, अब रोटी आई तो सबको कैसी सिकी, कैसी सिकी हुई रोटी देंगे, और आपको कैसी दी, कम सिकी हुई, तो क्या आ जाएगा, सिक्किम। क्या आ जाएगा, सिक्किम, यानी कम सिकी हुई सिक्किम। अब आप ही को दोगे तो आपको क्या आएगा, गुस्सा। गुस्सा आएगा तो आप क्या ठोकोगे, गन। तो गंगटोक किसकी, गंगटोक किसकी, सिक्किम की। आपके फिर अकेले में यानी सात राज्य कितने हो गए, 21 कंप्लीट हो गए, कितने, 21। फिर आगे बढ़े, फिर आपकी दो लाइन में पूरा कंप्लीट होता है। हम भारत के मानचित्र को कंप्लीट की तरफ और लेके जा रहे हैं। अब जैसे मान लो फिर मैंने इसको तीन में पढ़ा, कितना, तीन, और अंतिम चार, यानी पहले तीन कौन से कि अस, असम में मेघ त्रि, असम में मेघ त्रि, यानी ये आ जाएगा आपका असम, मेघ यानी मेघालय, त्रि यानी त्रिपुरा, असम में मेघ त्रि तो त्रिपुरा। असम में पूरे भारत में आपने देखा कि सब में क्या बोला, सिर्फ हिंदी में बात की, लेकिन सिर्फ आप याद रख लेना असम में किस में बात करते हैं, इंग्लिश में। क्यों? क्योंकि इसमें इसकी राजधानी का नाम है दिसपुर। फिर मेघालय, अब मेघ है जहां बादल है तो गर्मी तो लगेगी नहीं, क्या लगेगी, सर्दी। तो सर्दी को आप क्या बोलते हो, सी, यानी और राजधानी आ जाएगी शिलांग। उसी प्रकार त्रिपुरा, अब सर्दी लगेगी तो किसके पास जाओगे, आग के पास, तो त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला। और आपके लास्ट में चार बचे, उस चार को आप अंतिम लाइन में पढ़ोगे और भारत का मानचित्र कंप्लीट की तरफ और जा रहा है। अब देखो पहले है कौन बोला, अरुण बोला। क्या बोला, नाग की मणि में जोर है। कौन बोला, अरुण, तो अरुणाचल प्रदेश। क्या बोला कि नाग की मणि में है तो नागालैंड। क्या है जो किसकी मणि, मणि में जोर है, नाग की, तो मणिपुर।
क्या है? जोर है, तो मिजोरम। अब देखो आपने देखा एक पढ़ा था आपने गांधीनगर, क्या गांधी का नगर, यहां किसका नगर पढ़ोगे? ईंटों का नगर, तो ईटा नगर। उसी प्रकार नाग के पास कोई जाना चाहेगा? नहीं, तो क्या जाएगा? नागालैंड की राजधानी कोहिमा, यानी कोई नहीं जाना चाहेगा, कोहिमा। अब देखो मणि है, आपने देखा होगा मणि से फायदे ही फायदे, तो इसमें मैंने मणि पे क्या लिखा? इम्फाल। और अब देखो जैसे भारत में यहां जम्मू कश्मीर से शुरू किया, घूमते रहे घूमते रहे, भारत के पूरे राज्यों में घूमे। अब लास्ट का राज्य हमारा कौन सा? मिजोरम। अब मिजोरम क्या कह रहा है? आए जाओ आए जाओ, यानी बुलाता जा रहा है। कौन? मिजोरम। तो मिजोरम की राजधानी आए जोल। तो यह आपका भारत का मानचित्र था और भारत के मानचित्र राज्य व राजधानियां कंप्लीट हुई। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बताइए, चैनल को सब्सक्राइब भी करिए।